दोस्तों, स्मार्टफोन ब्रांड iQOO ने सबसे फास्ट और फ्लैगशिप फोन iQOO 11 5G को भारत में लॉन्च कर दिया है। iQOO 11 5G smartphone को 144 हर्ट्ज डिस्प्ले और क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 प्रोसेसर के साथ लैस किया गया है। 6.78 इंच की 2K E6 AMOLED display और 120 वाट्स की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल रहा है। फोन में एंड्रॉइड 13 ऑपरेटिंग सिस्टम और 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर कैमरा मिल रहा है। फोन के साथ 512 जीबी तक का स्टोरेज ऑप्शन आपको मिल सकता है। आइए हम इस फोन के बारे में पूरा स्पेसिफिकेशंस के बारे में जानेंगे। एक्चुअली ये बहुत ही पावरफुल प्रोसेसर के साथ में ये आ रहा है अभी तक का फोन, जो कि बिल्कुल भी लॉन्च हो गया है, आप इसको बाय कर सकते हैं। बाकी के स्पेसिफिकेशंस की अगर हम बात करें तो iQOO 11 5G के साथ में 6.7 इंच की E6 AMOLED curve display मिलती है, जिसमें रिफ्रेश रेट 144 हर्ट्ज और रेजोल्यूशन 2K का मिल रहा है। डिस्प्ले के साथ में LTPO 4.0 twenty to nine aspect ratio, H D R ten plus, one point zero seven million colour, D C I P three colour gamut, eighteen hundred nits तक का ब्राइटनेस और 1440 हर्ट्ज PWM डिमिंग का सपोर्ट मिल रहा है। 1800 निट्स यानी इतना जबरदस्त ब्राइटनेस के साथ में है कि आप फुल धूप में भी इसका फुल एंजॉय ले सकते हैं। बहुत ही पावरफुल स्पेसिफिकेशंस के साथ में आ रहा है। फोन के साथ क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 प्रोसेसर और 16 जीबी तक का L P D D R five X RAM के साथ में पाँच सौ बारह जीबी तक का स्टोरेज का सपोर्ट आपको मिल सकता है। फोन एंड्रॉइड 13 आधारित फनटच ओएस कस्टम स्किन के साथ में आ रहा है। कंपनी इसके साथ में 3 साल के एंड्रॉइड अपडेट भी देने का वादा कर रही है। यानी कि कुल मिला जुला करके जिस सेगमेंट का ये फोन है बहुत ही अच्छा फोन रहने वाला है। अगर इसके कैमरे की बात करें तो iQOO 11 5G में ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है, जिसमें F one point eight eight aperture वाला 50 मेगापिक्सल का सैमसंग जी एन फाइव सेंसर मिल रहा है, जो कि एक बहुत ही बेहतरीन कैमरा हो सकता है। 1.8 अपार्चर का मतलब समझते हैं कि इसका जो परफॉर्मेंस है, लो लाइट परफॉर्मेंस बहुत ही बेहतरीन मिलने वाला है और उसके साथ में बोके का इफेक्ट आपको बहुत मिलेगा, यानी बैकग्राउंड जो ब्लर है ये बहुत बेहतरीन मिलने वाला है। साथ में ही प्राइमरी कैमरे के साथ में जो है, जो ये कैमरा है 50 मेगापिक्सल का, वो ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन के साथ में आने वाला है, यानी कि स्टेबलाइजेशन भी बहुत ही गजब मिलने वाला है। इसके अलावा फोन में एफ टू पॉइंट टू अपार्चर वाला 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर, तीसरा जो है वो F two point four six aperture वाला 13 मेगापिक्सल का two X portrait telephoto sensor मिल रहा है, जो कि इस फोन को बहुत ही खास बना रहा है। सेल्फी और वीडियो कॉल के लिए फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का कैमरा दे रहा है। कैमरे के साथ में वीवो का नया V two custom image signal processor यानी कि I S P का सपोर्ट मिलने वाला है।
जो कि बहुत ही बेहतरीन जो है फ्रंट के कैमरे की क्वालिटी को बहुत ही बेहतरीन बनाने वाला है। अगर हम इसके बैटरी की बात करें तो 5000 mAh की बैटरी इसके अंदर दी गई है, जो 120 वाट्स फास्ट चार्जिंग के साथ में आएगा। फोन में सिक्योरिटी के लिए इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी दिया गया है। फोन के अंदर कनेक्टिविटी के लिए 5G, dual SIM 4G, VoLTE WiFi 6, Bluetooth 5.3, GPS, GLONASS, USB type C और NFC भी शामिल है। यानी कि कुल मिला जुला करके बिल्कुल भी अपग्रेडेड फीचर से लेस है ये फोन। कुल मिला जुला करके जिस जो इसका स्पेसिफिकेशंस है उसके हिसाब से ये फोन वाकई में बहुत ही अच्छा होने वाला है। बाकी इसके कीमत की अगर मैं बात करूं तो iQOO 11 5G के अंदर एट जी बी दो सौ छप्पन जी बी वेरिएंट की कीमत fifty nine thousand nine hundred ninety nine rupees यानी कि करीब करीब सिक्सटी थाउजेंड और sixteen G B plus two fifty six G B variant की कीमत जो है sixty four thousand nine hundred ninety nine rupees यानी कि करीब करीब सिक्सटी फाइव थाउजेंड जो है रहने वाला है। साथ ही फोन के साथ कंपनी एच डी एफ सी और I C I C I bank card offer में फाइव थाउजेंड रुपए तक की अतिरिक्त छूट देने वाली है, जिससे iQOO 11 5G के आठ जी बी प्लस दो सौ छप्पन जी बी की जो कीमत है वो करीब करीब फिफ्टी फाइव थाउजेंड रह जाएगी और सोलह जी बी प्लस दो सौ छप्पन जी बी की कीमत जो है साठ हजार रुपए रहने वाली है। फोन को तेरह जनवरी से अमेजॉन और कंपनी की ऑफिशियल वेबसाइट से खरीदा जा सकता है। हालांकि ये वीडियो कब देख रहे हैं, अगर उसके बाद देख रहे हैं तो आप खरीद सकते हैं, अन्यथा तेरह तारीख तक का इंतजार कर लीजिए, आपको जो है अमेजॉन पर मिलने लग जाएगा। हालांकि प्राइम यूजर्स को बारह जनवरी दोपहर बारह बजे के बाद से ही जो है इसका एक्सेस मिल जाएगा, वो लोग खरीद सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों ये iQOO 11 5G phone था जो कि बिल्कुल भी आने वाला है और इसका जो स्पेसिफिकेशन है वो वाकई में बता रहा है कि ये फोन कैसा हो सकता है, बाकी इन हैंड फील क्या हो सकता है और इसका एक्चुअल रिव्यू क्या हो सकता है वो आप जो है यूट्यूब पर देख सकते हैं। हमारा काम था खबर देना और आपको बताना कि यह लॉन्च हुआ है। बाकी वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की बहुत सारी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि इस टाइप की वीडियोस मैं हमेशा लेकर के आता रहता हूं। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।